नारे पिता परमेश्वरी अच्छे से समय के लिए हम दन्यवाद करते हैं प्रभू आज भी परमेश्वर जो भी लोग परमेश्वर आपके वच्चन सुनने के लिए आपके समुग में आकर बैटे हैं परमेश्वर उनकी परमेश्वर आप सुन ले परमेश्वर उनके मन में जो भी सोच विचार है वो आप जानते हैं परमेश्वर आपके वच्चन द्वारा परमेश्वर उनसे बाते कीजिए परमेश्वर ऐसा आप करने वाले हैं इसके लिए धन्यवाद करते हैं परमेश्वर एक स्मरन सक्ती से परमेश्वर सारे लोगों को आप बर दीजिए ऐसा करने वाले हैं इसके लिए धन्यवाद है शुमसी के नाम से मांगते पिता आमेन बजन संगीता 104 चलता है जो पवनों में को अपने दूद और धटकती आग को अपने टहलुए बनाता है तुने पृत्वी को उसकी नीव पर स्थिर किया है ताकि वह कभी न डगमगाए तुने उसको गहरे सागर से ठाप दिया है जैसे वस्तर से जल पहाडों के उपर तहर गया तेरी गुड पचने का शब्द सुनते ही वह उतावली करके वह गया वह पहाडों पर छड़ गया और तराईयों के मार्ग से उस तान में उतर गया जिसे तुने उसके लिए तयार किया है तुने एक सीमा टहराई जिसको वह नहीं लांग सकता है और न लौटकर सल को ताप सकता है तुन में सोतों को बहाता है वे पहाडों के बीच से बहते हैं उनसे मैदान के सब जीव जन्तु जल पीते हैं जंगल गदे भी उपनी प्यास बुझा लेते हैं उनके पास आकाश के पक्षी बसेरा करते और डालियों के बीच में से बोलते हैं तु अपनी अठारियों में से पहा और मनुष्य के काम के लिए अन आदी उपजाता है और इस रिती भूमी से वह बोजन वस्तवे उत्पन करता है और धाक मदू जिससे मनुष्य का मन आनंदित होता है और तेल जिससे उसका मुख चमकता है और अन जिससे वह संबाल जाता है यहोवा के व्रिक्ष तुरुप तक रहते हैं अर्ता लबनोन के देवदार जो उसी के लगाए हुए है उसने चिडिया और गोसले बनाती है लगलग का बसेरा सनावर के व्रिक्षों में होता है उचे पहाड जंगली बक्रों के लिए है और चटानों शापानों के सरिंश्ता है उसने नियत समयों के लिए चंद्रमा को बनाया है सूर्य अपने अस्त होने का समय जानता है तू अंदकार करता है तब रात हो जाती है जिसने वन के सब जीव जन्तु गुमते फिरते हैं जवान सिंग हैर के लिए गरचते हैं और इश्वर से अपना आहार मांगते हैं अपनी मादों में जा बैठते हैं तब मनुष्य अपने काम के लिए और संदया तक परिश्रम करने के लिए निकलता है यहोवा तेरा काम अंगिनित है इन सब वस्तुवों को तो ने बुद्धी से बनाया है पृत्वी तेरी समती के संपती के से परिपूर्ण है इसी प्रक समुत्र बड़ा है बड़ा और बहुत ही चवड़ा है और उसने अंगिनित जल्चर जीव जन्तु क्या छोटे क्या बड़े बड़े पड़े हैं उसमें यहांच भी आते जाते हैं और लिव्यतान भी जिसे तुने वहां केलने के लिए बनाया है इस इन सब को तेरा ही आस् कि तु उसका आहार समय पर दिया करे तु उन्हें देता है वे चुन लेते हैं तु अपनी मुटी कोलता है और वे उत्तम पदार्तों से त्रप्त होते हैं तु मुख फेर लेता है और वे गबरा जाते हैं तु उसकी सास ले लेता है और उसके प्रांचुट जाते हैं और मि यहोवा की महीमा सदाकाल बनी रहे यहोवा अपनी कामों से आनंदी तो हुए उसकी दृष्टी ही से पृत्वी काप उठती है और उसके चूते ही पहाडों से दुआ निकलता है मैं जीवन बर यहोवा का गीत गाता रहूंगा जब तक मैं बना रहूंगा तब तक अपने परमिश्वर का बजन गाता रहूंगा मेरा ध्यान करना उसके प्रिय है क्योंकि मैं तो यहोवा के कारण आनंदी त रहूंगा पापी लोग पृत्वी पर से मिट चाए और दुष्ट लोग आगे को न रहे हे मेरे मन यहोवा को धन्य का याह की स्तूति करो बजन संगीता एक सो पाच यहोवा का धन्यवात करो उससे प्रातना करो देश देश के लोगों में उसके कामों का प्रचार करो उसके लिए गीत गाओ उसके लिए बजन गाओ उसके सब आश्चर्य कर्मों पर ध्यान करो उसके पवित्र नाम की बढ़ाई करो यहोवा के कोजियों का रदै आनन्दित हो यहोवा और उसकी सामर्त्य को कोजो उसके दर्शन के लगातार कोजी बने रहो उसके किये हुए आश्चर्य कर्म स्मरन करो उसके चमककार और निर्नई स्मरन करो हे उसके दाश अबरहाम के वंश हे यहोवा की संतान तुम तो उसके चुन हुए हो वही हमारा परमेश्वर यहोवा है पृत्वी बर में उसके निर्नई होता है वह अपनी वाचा को सदा स्मरन रखता आया है वह यह वही वचन है जो उसने हजार पीडियों के इसलिए टहराया है वही वाचा जो उसने अबरहाम के साथ बांदी और उसके विशय में उसने इसहाक के शपतकाई और उसी को अपने याकुप के लिए विदी करके और इस्राइल के लिए यह कहकर सदा की वाचा करके द्रड किया मैं कनान देश में तुझी को दूँगा वह बाट में तुमारा निच बाग होगा उस समय तो गिंती में थोड़े थे वरन बहुत ही थोड़े और उस देश में परदेशी थे वे एक जाती से दुसरी जाती में और एक राज से दुशे राजर में फिरते रहे परन्तु उसने किसी मनिश्य को उन पर अंदेर करने न दिया और वह राजाओं को अउनके निमित यह दमकी देता था मेरे अभिक्षेकित को मत चुओ और न मेरे नभियों की हानी करो फिर उसने उस देश में अकाल बेजा और अन्न के सब आधार को दूर कर दिया उसने युसुफ नामक एक पुरुश को उनसे पहले बेजा था जो दास ओने के लिए बेजा गया था लोगों ने उसके पैरों में बेडिया डाल कर उसे दुख दिया वह लोहे की साकलों में से जकडा गया जब तक कि उसकी बात पूरी नह हुई तब तक यहोवा का वचन उसे करसाउटी पर कस्ता रहा तब राजा ने दूत बेज कर उसे निकलवा लिया और देश देश के लोग के स्वामी ने उसके बंदन खुलवाए उसने उसको अपने बवन का प्रदान और अपनी पूरी संपती का अधिकारी टहराया कि वह उसके हाकीमों को अपनी इच्चा के अनुसार कईद करे और पुर्नियों को ग्यान सिखाए फिर इसराइल मिश्र में आया और याकुब हाम के देश में परदेशी रहा तब उसने अपनी प्रजा को घिंती में बहुत बढ़ाया और उसके शत्रूओं से अधिक बलवंत किया उसने मिश्रियों के मन को ऐसा फेर दिया कि वे उनकी प्रजा से बैर रखने और उसके दासों से चल करने लगे उसने अपने दास मुसा को और अपने चुने हुए हारुन को बेजा उन्होंने उनके बीच उसकी ओर से बाती-बाती के चिन्ह और हाम के देश में चमक कर दिखाए उसने अंदकार कर दिया और अंदियारा हो गया और उन्होंने उसकी बातों को नटाला उसने मिश्रियों के जल को लहू कर डाला और मचलियों को मार डाला मेंडक उसकी बूमी में वरन उसके राजा की कोटरियों में भी मर गए उसने आगया दी तब दांस ओ आ गए और उसके सारे देश में कुटकिया आ गई उसने अपने लिए जल व्रिष्टी के बदले ओले और उसके देश में धड़कती आग बरसाई उसने अव उनकी दाक लताओं और अंजीर के व्रिक्षों को वरन अपने देश के सब पेड़ों तो तोड़ डाला उसने आग्या दी तब अगनी नतर तित्या और कीड़े आए और उनोंने उसके देश के सब अन आदी को काड़ाला और उनकी बूमी के सब फुलों को चट करड़ गए उसने उसके देश के सब पहलोटों को और पूरुशों के सब पहले फल को नश्ट किया तब वह इसराइल को सोना चांदी दिला कर निकान लाया और उन में से कोई निरबल न था उसने जाने में मिजरे मिश्री आनंदित हुए क्योंकि उनका डर उसमें समा गया था उसने चाया के लिए बादल फैलाया और रात को प्रकाश देने के लिए आग प्रकट की उनोंने मांगा तब उनों उसने बटेरा पहुचाई और उन उनके स्वर्गिय बोजन से त्रप्त किया उसने चटान फाड़ी तब पानी वह निकला और निर्जल भूमी पर नदी बहने लगी क्योंकि उसने अपने पवित्र वचन और अपने दास अबराहाम को स्मरन किया वह अपनी प्रजा को अर्शित करके और अपनी चुने हुए से जेजेकार कराके निकाल लाया और उनको जाती जाती के देश दिये और वह अन्य लोगों के श्रम के फल के अधिकारी किये गए कि वे उसकी वीदियों को माने और उनकी विवस्ता को पूरी करे याह की स्तूती करो बजन संगीता 106 याह की स्तूती करो यहोवा का दन्यवाद करो क्योंकि वह बला है और उसकी करुना सदा की है यहोवा के पराक्रम के कामों का वर्नन कौन कर सकता है या उसका पूरा गुनानुवात कौन सुना सकता क्या ही दन्य है वे जो नयाई पर चलते और हर समय दर्म के काम करते है हे यहोवा अपनी प्रजापर की प्रसनता के अनुसार मुझे स्मरन कर मेरे उधार के लिए मेरी सुधी ले कि मैं तेरे चुनेवों का कलपना देखू और तेरी प्रजा के आनंद में आनंदित हो जाओ और तेरे निच बाग के सग बढ़ाई करने पाओ हमने तो अपने पुरकाओं के समान पाप किया है हमने कुटिल था की हमने दुष्टता की है मिश्र में अमारे पुरकाओं ने तेरे आश्यर करमों पर मन नहीं लगाया ना तेरी अपार करुना को स्मरन करका उन्होंने समुद्र के किनारे अर्थातलाल समुद्र के किनारे बलवा किया तो भी उसने अपने नाम के निमित उनका उधार किया जिससे वह अपने पराक्रम को प्रकट करे तब उसने लाल समुद्र को गुड़का और सब सुख गए और वह उन्हें गहरे जल के बीच से मानो जंगल में से निकाल ले आया उसने उन्हें बैरी के हाथ से से एक भी न बचा और उन्होंने उसके वच्चनों का विश्वास किया और उसकी स्थूती गाने लगे परंतु बे जट उसके कामों को बूल गए और उसकी युक्ती के लिए न तहरे उन्होंने जंगल में अती लालसा की और निरजल स्थान में परमिश्वर की परिक्षा की तब उसने उन्हें मुह मांगा वर्तो दिया परंतु उनके प्रान को सुका दिया उन्होंने चावनी में मूसा के और यहोवा के पवित्र जन हारून के विसे में डाग की बूमी फट कर दातान के को निगल गया और अबराम के जुंड को ग्रस लिया और उसके जुंड में आग बड़क उटी और दुष्ट लोग लव से बस्म हो गए उन्होंने होरे में बच्राद बनाया और डली हुई मूर्ती को दंडवत की यो उन्हें ने अपनी महीमा अर्तात परमेश्वर को गास काने वाले बैल की प्रतिमा से बदल डाला वे अपने उदार करता परमेश समुद्र के तट पर बयंकर काम किये थे इसलिए उसने कहा कि मैं उसका सत्यनास कर डालता यदी मेरा चुन हुआ मूसा जोकिम के स्थान में उसके लिए कड़ा न होता ताकि मेरी जल जलाहट को तंड़ा करे कही ऐसा न हो कि मैं उन्हें नश्ट कर डालू उन्होंने मन पूज़ों के में कुड़कुड़ाए और यहोवा का कहा न माना तब उसने उनकी विशेग में शपत काई कि मैं इनका जंगल में नाश करूँगा और इनके वन्ष को अन्य जाती के समोग गिरा दूँगा और देश देश में तितर बितर करूँगा वे पोर वाले बाल देवता को पूजने लगे और मुर्दों को चड़ाई हुए पशुओं का मास काने लगे यो उन्होंने अपने कामों से उनको क्रोध दिलाया और मेरी उनमें फूट पड़ी तब पिनहास ने उठकर न्याई दंड किया दिया जिसने मेरी तम गई और यह उसके लेखे पीडी से पीडी तक सरवदा के लिए दर्म गिना गया उन्होंने मरीबा के सोते के पास भी यहवा का क्रोध बढ़काया और उनके कारण मुसा की हानी हुई क्योंकि उन्होंने उसकी आत्मा से बलवा किया तब मुसा बिन सोचे बोल उठा जिन लोगों के वि हिल मिल गए और उसके व्यवहारों की सीख लिया और उसकी मुर्तियों की पूजा करने लगे और वे उनके लिए फंदा बन गई वरन उन्होंने अपने बेटे बेटियों को पिशाचों के लिए बलिदान किया और अपने निर्दोश बेटे बेटियों का लहु बहाया जिन उन्होंने कानान की मुर्टियों पर बली किया इसलिए देशकून से अपवीत्र हो गया और वे आप अपने कामों के द्वारा अशुत हो गए और अपने कारियों के द्वारा व्यभीचारी भी बन गए तब यहुबा का क्रोध अपनी प्रजा पर बढ़का और उसको अपने निच बाग से ग्रिना आई तब उसने उनको अन्य जातियों के वश में कर दिया और उसके बैरियों ने उन पर प्रभुता की उनके शत्रुवों ने उन पर अंदेर किया और वे उनके हाथ तले दब गए बारम बार उसने उने चड़ाया चुडाया परंतु वे उसके विरु तब तब उसने उसके संकट पर दृष्टी की और उनके हीत में अपनी वाचा के स्मरन करके अपनी अपार करुणा के अनुसार तरसकाया और जो उन्हें बंदी बना कर ले गए थे उन सब से उन पर धया कराई है हमारे परमेश्वर यहोवा हमारे उदार कर और हमें अन्य जातियों में से इकटा कर ले कि हम तेरे पवित्र नाम का दन्यवात करे और तेरी स्तूति करते हुए तेरे विशय में बढ़ाई करे इसराइल का परमेश्वर यहोवा अनादी काल से अनन्त काल तक दन्य है और सारी प्रजा कहे आमेन याह की सूती करे प्रमिश्वर प्रमिश्वर जिस किसी ने भी परमिश्वर आपके वच्चन सुने परमिश्वर उनके जिन्दगी में परमिश्वर जिस प्रकार आपने परमिश्वर मिश्र के लोगों को यह परमिश्वर आपने मिश्र देश से परमिश्वर आपने लोगों को बाहर निकाल कर आई सारी रुखावटे परमिश्वर आपने परमिश्वर दूर खीती परमिश्वर वैसा ही परमिश्वर लोगों के जिन्दगी में जो भी रुखावटे है परमिश्वर उसे दूर कीजिए परमिश्वर आपके वच्छन में और स्थिर खड़े रहने के लिए आप मदद कीजिए ऐसा आपने किया है इसके लिए धन्यवाद करते हैं शुमसी के नाम से मांगते पिता आमेन